कितनी सच्चाई है?
नहीं, ये सब जो है कहने के लिए झूठ झूठा यूट्यूब पर अफवाह फैलाते हैं।
जी।
मैक्सिमम इस धंधा को स्टार्ट करने के चैनल के माध्यम से देख करके हमारा वाइफ ने राय दिया कि बच्चे सब बड़े हो गए हैं, घर में अकेले हैं, आइए इस प्रोजेक्ट को लगाइए, छोटा सा हम लोग सब मिलके काम करेंगे और इसको धीरे धीरे बढ़ाया जाए।
अच्छा अच्छा।
सर हम सऊदी अरब में थे और उसके बाद लॉक 2019 में लॉकडाउन में ही आए थे कोविड नाइन्टीन के तहत फरवरी में।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद हम यहीं पे घर मकान उकान, पैसा था तो सब खर्च हो गया, मकान उकान बनाए और उसके बाद जो है सर हम एक साल फिर नहीं हुआ तो एक साल होटल किए हुए थे लुधियाना में।
हम्म अच्छा अच्छा।
फिर वहाँ से मतलब अकेला आदमी वहाँ जाना यहाँ जाना नहीं सक्सेस हो पा रहे थे, बहुत परेशानी, बच्चे भी बड़े हो गए हैं। इसलिए वाइफ का हमारा राय था कि आपके आपको यूट्यूब के माध्यम से जानकारी ली, उन्होंने बताया। कोई भी काम, कोई भी बिजनेस हमें करना है तो कितना भी भारी, कितना भी मुश्किल काम आसान हो जाता है। एक लगन से चलिए, आगे की ओर देखिए, जो पीछे बीत गया वक्त उस पर ना ध्यान दीजिए, जो अभी समय वर्तमान है उस पर कि हमें एक मशीन छोटा सा ले करके या कोई भी काम, अगरबत्ती ही बनाना है, कुछ भी एक करना है तो कहीं नौकरी करते हैं उससे कई गुना बेटर है। इसमें हमारा फैमिली भी साथ रहेगा, बच्चे लोग भी, थोड़ा देर हम भी काम करेंगे, वो लोग भी करेगा, ऐसे टैलेंट लेके करना।
नमस्कार, मैं जितेंद्र यादव और आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Jite teach में। दोस्तों, मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूं तो जांच परख करके और सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूं और किसी भी बिजनेस को सफल बनाने के लिए या उस बिजनेस में सफल होने के लिए जो है सही जानकारी की आवश्यकता होती है। तो मेरे वीडियो को देख करके बहुत सारे लोग सही जानकारी लेते हैं और बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि बाई जो मशीन चला रहे हैं, जो डायरेक्टली मशीन लगाए हैं, नया स्टार्टअप किस प्रकार से करते हैं, किस प्रकार से प्रोडक्शन करते हैं। Krishna Enterprises से मशीन खरीद कर जो है, मैं इस वक्त हूँ सीतामढ़ी में। सीतामढ़ी बागमती नदी के किनारे एक छोटा सा गांव है जहां पे मैं हूँ और ये गांव का नाम जो है वो बताएंगे ललन जी, जो कि इस बिजनेस के ऑनर है। और इस छोटे से गांव में मैं पहुंचा हूँ और काफ़ी अच्छी तरीके से इन्होंने बिजनेस को असेंबल किया है। किस प्रकार से ये मशीन को परचेज किए हैं, क्या क्या बातें हुई, कितना पूंजी लगा, कितना बिजली लगता है और कितना कम जगह में जो है स्टार्टअप किए हैं, सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाला हूँ। तो अभी मैं दिखाता हूँ कि वो मशीन किस प्रकार से है। ये घर में जो है इस मशीन को लगाए हैं और ये काफ़ी कम जगह में, मतलब अगर 10 बाई 10 तो मैं वीडियो में बताता हूँ, लेकिन देखने के बाद मुझे पता चला कि 10 बाई 8 यानी 10 बाई 10 से भी ये छोटा कैमरा है और उसमें ये स्टार्टअप किया गया है। तो चलिए ललन जी से बात करते हैं और इस बिजनेस के बारे में उनसे जानकारी लेते हैं कि वो किस प्रकार से इस बिजनेस को स्टार्टअप किए हैं।
तो ललन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे वीडियो में।
जी, आपका भी स्वागत है। नमस्कार सर।
तो सर आप ये बताइए कि जो ये स्टार्ट, सबसे पहले तो आप एक छोटा सा परिचय दीजिए कि इस बिजनेस को आप कहाँ स्टार्ट किए हैं, आपका जो है ये स्थान क्या है, और अपना एक छोटा सा परिचय हमारे दर्शकों को आप दीजिए।
जी, हमारा ग्राम ननौरा पूर्वी डुमरा पंचायत है, बेलसंड हमारा थाना ब्लॉक प्रखंड पड़ता है।
जी। हम्म,
और हम मतलब आपका यूट्यूब के चैनल से माध्यम से हमारी वाइफ जो है जानकारी ले करके हम लुधियाना एक साल वहाँ पे एक बिजनेस किए थे होटल, लेकिन उसको भी छोड़ करके आपके चैनल के माध्यम से देख करके हमारा वाइफ ने राय दिया कि बच्चे सब बड़े हो गए हैं, घर में अकेले हैं, आइए इस प्रोजेक्ट को लगाइए, छोटा सा हम लोग सब मिलके काम करेंगे और इसको धीरे धीरे बढ़ाया जाएगा।
हम्म, अच्छा अच्छा। तो आप थोड़ा बताइएगा कि इससे बिजनेस से पहले आप कहाँ रहते थे और किस प्रकार से जो है यहाँ आए?
जी, हम बारह साल सर हम सऊदी अरब में थे और उसके बाद लॉक 2019 में लॉकडाउन में ही आए थे कोविड नाइन्टीन के तहत फरवरी में।
हम्म, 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 हम्म,
उसके बाद हम यहीं पे घर मकान उकान, पैसा था तो सब खर्च हो गया, मकान उकान बनाए और उसके बाद जो है सर हम एक साल फिर नहीं हुआ तो एक साल होटल किए हुए थे लुधियाना में।
हम्म, अच्छा अच्छा।
फिर वहाँ से मतलब अकेला आदमी वहाँ जाना यहाँ जाना नहीं सक्सेस हो पा रहे थे, बहुत परेशानी, बच्चे भी बड़े हो गए हैं, इसलिए वाइफ का हमारा राय था कि आपके आपको यूट्यूब के माध्यम से जानकारी ली, उन्होंने बताया कि Krishna Enterprises मशीन दे रहे हैं, आप उनसे ले करके चलिए छोटा सा एक बिजनेस शुरू किया जाए।
हम्म। सबसे बड़ी बात होती है दोस्तों कि अगर घर में कोई चीज़ अगर राय विचार से और एक साथ जुट कर के और किसी भी चीज़ का प्रोजेक्ट बनाकर स्टार्ट किया जाता है तो वो सबसे बड़ी सफलता होती है। और सर ने वैसा ही किया है और अपने घर पे रह के कर एक छोटा सा स्टार्टअप किया है। और कोई भी अगर बड़ा बिजनेसमैन बनता है या फिर बड़ा प्रोजेक्ट का मालिक बनता है तो उनका स्टार्टअप छोटा से ही होता है और वे उनके लगन, मेहनत और तौर तरीके से जो है सक्सेस होते हैं। सर बताइएगा थोड़ा कि आप जो है किस प्रकार से ये विजिट किए हैं और किन किन बातों का ध्यान रखे हैं और जो नया स्टार्टअप करना चाहते हो और उनको रखना चाहिए, इस चीज़ों पे थोड़ा आप चर्चा कीजिए।
जी। देखिए, मन में एक लगन होना चाहिए कि हमें कोई भी काम, कोई भी बिजनेस हमें करना है तो कितना भी भारी, कितना भी मुश्किल काम आसान हो जाता है।
अच्छा।
एक लगन से चलिए आगे की ओर देखिए, जो पीछे बीत गया वक्त उस पर ना ध्यान दीजिए, जो अभी समय वर्तमान है उस पर कि हमें एक मशीन छोटा सा ले करके या कोई भी काम, अगरबत्ती ही बनाना है, कुछ भी एक करना है तो कहीं नौकरी करते हैं उससे कई गुना बेटर है। इसमें हमारा फैमिली भी साथ रहेगा, बच्चे लोग भी, थोड़ा देर हम भी काम करेंगे, वो लोग भी करेगा, ऐसे टैलेंट लेके करना पड़ेगा।
अच्छा, अब थोड़ा चर्चा करेंगे सर कि इस मशीन के बारे में कि इस मशीन में आप कौन-कौन सा प्रोडक्ट बनाइएगा, कौन-कौन सा प्रोडक्ट अभी ख़रीद के लाए हैं, इन सभी चीज़ों पे थोड़ा बताइए।
जी। जी। जी, इसमें हम बनाएंगे बम्फर प्लेट, डोंगा प्लेट, पत्तल आएगा बड़ा वाला वो बनेगा, प्रसाद के लिए, गुपचुप के लिए, ये सारा आइटम इस मशीन में बनेगा।
जी जी। अच्छा, तो दोस्तों जैसा कि बहुत जगह बताया जाता है कि हाइड्रोलिक मशीन लेना पड़ता है बफर थाली बनाने के लिए, लेकिन आज इस करेंक मशीन में एक नया चीज़ देखने को आपको मिलेगा कि लाइव में बफर प्लेट भी आपको दिखाऊंगा, उसका क्वालिटी दिखाऊंगा, किस प्रकार से जो है बफर प्लेट बनता है।
जी।
और बफर प्लेट ज़्यादातर जो है बॉक्स सिस्टम में हाथ पे रख के लोग खाना खाते हैं। और ये पतली वाली जो ये रोल से जो बनती है, ये जो आप देख पा रहे हैं पतली वाली पेपर, इससे जो है नीचे बैठ के जो हम लोग खाना खाते हैं तो इससे जो है थाली बनेगा, तो वो थाली भी मैं दिखाऊंगा आपको। अब जगह की बात कर ली जाए सर, तो बहुत सारे लोग जो है सोचते हैं कि कितना जगह लगेगा, कितना बिजली लगेगा, तो थोड़ा इसके बारे में आप बता दीजिए।
देखिए, बिजली का वैसे वन एच पी का इसमें मोटर दिया है, दिए हैं और बिजली का बहुत कम इसमें खर्च है।
हम्म, हम्म।
समझिए महीना में आएगा तो पंद्रह सौ के लगभग बिल आएगा, इससे अधिक नहीं आएगा।
अच्छा अच्छा।
जी। और उसके बाद जगह का बात करते हैं सर, तो जगह इसमें दस बाई दस या आठ बाई दस का भी रूम होगा तो उसमें भी एडजस्ट करके किया जा सकता है।
अच्छा अच्छा। जी जी।
जी।
अच्छा, ये मशीन तो अभी असेंबल हुई है, तो Krishna Enterprises की टीम यहाँ पहुँची है, तो क्या कुछ आपको जो है सीखने को मिला है और क्या व्यवहार है, इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा चर्चा कीजिए।
जी। जी। देखिए, व्यवहार के माध्यम से यानी जितना भी मुजफ्फरपुर में मतलब मशीन के जो इंटरप्राइजेज हैं उनसे हम समझते हैं कि हज़ार गुना उनका सर्विस से लेकर के और उनके इंजीनियर वर्कर लोग सभी अच्छे हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे एक वादा उन्होंने किया उसी तरह आकर के सब सेट करके बता करके पूरा ओके संतुष्ट करा के फिर उन्होंने यहाँ से ये किया।
देखिए सर, मार्केट में क्या अफवाह फैलाया जाता है, बहुत सारे जगह हम सुने हैं कि अदर कंपनी, देखिए बहुत कोई चीज़ का कंपनी बहुत होता है, तो उस हिसाब से बोला जाता है कि मशीन बेच दिया गया है, टेक्नीशियन नहीं भेजा गया।
जी जी।
थोड़ा आपसे हम लाइव पूछ रहे हैं कि आप इस कैमरा के माध्यम से आप बताइए कि आपके यहाँ कितने दिन में जो है टेक्नीशियन पहुँच गया।
नहीं, वो तो मशीन हम सर मतलब संडे को परचेजिंग किए हैं और सोमवार को आ करके यहाँ पे उन्होंने टीम भेज दी इंजीनियर द्वारा और एक और उनके साथ आए थे मतलब मिस्त्री, दोनों आदमी आ करके तुरंत ये करके छः घंटा टाइम दिए।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म।
उसके बाद उन्होंने सारा बताया समझाया, एक वीडियो बना करके उन्होंने दिया।
उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम आता है तो वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए उन्होंने आश्वासन दिया कि <coughs> हम आपको कभी भी किसी भी वक्त दिक्कत होगा तो आप हमसे राय लेके ये कर सकते हैं।
तो दोस्तों देख सकते हैं जो अफवाहें होती है, इसीलिए मैं लाइव चले आता हूँ सच्चाई का पता करने, क्योंकि जब तक हम देखेंगे नहीं, जब तक हम मशीन को चलाएंगे नहीं, तब तक जो है प्रॉब्लमों का पता नहीं। ऐसे ही वीडियो में हवाबाजी कर देने से नहीं होता है, किसी भी चीज़ की जो है जांच परख करके ही बोलना पड़ता है। और मेरा जो भी वीडियो होता है उस पर मैं अध्ययन करता हूँ, लाइव जाता हूँ वहाँ और सोच समझ के ही जो है पूछ कर के और तब वीडियो में वो चीज़ मैं बताता हूँ। तो जो लोग अफवाह फैला रहे हैं या किसी को बोल रहे हैं कि मशीन बेच दिया जाता है, टेक्नीशियन नहीं भेजा जाता है, तो उसमें जो है ये बिल्कुल झूठी बात है। ये अदर कंपनी का होगा, इस कंपनी का ऐसा कुछ नहीं है। रही बात दो चार दिन लेट होने का, तो दूर दराज जैसे नेपाल है, असम है, झारखंड है, महाराष्ट्र है, बहुत दूर दूर तक मशीनें जाती है। तो जो दूरी के हिसाब से अगर कोई टेक्नीशियन खाली नहीं होता है तो चार से पाँच दिन नया में दिक्कत हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन्हें प्रशिक्षण नहीं मिलता है, ट्रेनिंग नहीं मिलता है, ऐसा कुछ नहीं है। तो सर आप थोड़ा अब चर्चा करेंगे कि इस मशीन के बारे में, इस मशीन को आप थोड़ा आप खुद चलाइए।
जी। जी, हम चलाते हैं।
जी।
पेपर लगा
हाँ, पेपर लगा हुआ है, ब्लोअर ऑन कीजिए, पंखा ऑन कीजिए, पंखा, हाँ। तो दोस्तों लाइव देख रहे हैं, लाइव अभी मैं जो भोजन, तो दोस्तों लाइव देख सकते हैं ये पत्तल जो है बन के तैयार हो चुका है। नीचे बैठ के खाने वाला जो है भोजन थाली का जो है निर्माण हुआ है।
नब्बे पर कर दिया
और ये मशीन देख सकते हैं किस प्रकार से जो है ये ऑपरेट हो रही है। अभी इसमें तेरह इंच का डाई लगा हुआ है, तो हम अभी बफर प्लेट भी निकाल के दिखाएंगे।
जी जी।
और अब थोड़ा सर एक मार्केटिंग पे थोड़ा बात करते हैं आपसे।
जी जी।
आप ये बताइए कि इसका जो है बेचने, बहुत सारे लोग वीडियो में क्या बोलते हैं कि माल बनाइए, सारा माल जो है हम खरीद लेंगे। क्या Krishna Enterprises आपसे ऐसा डील की है?
आश्वासन दिया कि आप अपने आप पर भरोसा रखिए और व्यवहार अपना किसी भी कस्टमर को बना करके रखिए, आपका माल खुद पे खुद बिकेगा।
जी। और ये जो है बिजनेस का मतलब भी नहीं है कि आप अगर सारा चीज़ बना के फैक्ट्री वाला को भी दे दीजिएगा तो उससे आप कमा नहीं लीजिएगा।
जी। जी।
पैसा कमाने के लिए आपको खुद जो है मार्केटिंग करना पड़ेगा, तब तो आप अपने बिजनेस को चला सकते हैं।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, ये बात सही है कि अगर उनको देंगे, अगर हम खुद मार्केटिंग करेंगे, अगर बाहर देते हैं, खुद से सेल करते हैं, तो हमें उनसे ज़रूर है कि पैकेट पे एक रुपया ज़्यादा मुनाफा मिलेगा।
जी जी। हम्म हम्म जी।
ऐसे अगर आप सीतामढ़ी से है, बागमती नदी के आसपास से है, तो इनका जो है लोकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। किसी भी शुभ अवसर पे अगर आपको आवश्यकता पड़ती है कोई भी चीज़ का, जैसा इन्होंने बताया कि इनके यहाँ बफर थाली का भी निर्माण होता है, नीचे बैठ के खाने वाला, जैसे अभी थाली ये बना के भी दिखाए हैं इस प्रकार का, तो ये थाली हो गया, दोना, और ये गिलास पतल, मतलब भोज से रिलेटेड हर आइटम जो है ये रखते हैं।
गिलास भी है।
तो उसको ये पेपर प्लेट जो है ये कटने के बाद अब पुनः तब बफर शीट से जो है बफर प्लेट बनाया जा रहा है, आप देख पा रहे हैं।
जी, नाश्ता।
और ये देख सकते हैं ये बफर प्लेट का जो है ये निर्माण हो गया। एक सीट में जो है दो पीस बफर प्लेट जो है बनती है। तो आप लोग देख सकते हैं सिंगल डाई से जो है वो क्रैंक मशीन से बफर प्लेट का भी जो है निर्माण किया जा सकता है। ललन जी, आप थोड़ा इसके बारे में डिस्क्राइब कीजिए, जो नए लोग अगर इस टाइप का जो है बिजनेस अगर स्टार्टअप करने का सोच रहे हैं तो उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और वो किस जगह से जो है परचेज करें और किन किन बातों का ध्यान रखे हैं आप रॉ मटेरियल को ख़रीदने में, ये थोड़ा बताइए आप।
जी। जी। जी, इसके लिए आपने बहुत अच्छी बात कही है कि इसके लिए कि हम कहीं और से ले लेते हैं मटेरियल तो वहाँ मान लीजिए दो रुपया एक्स्ट्रा लग जाता है तो हमें प्रॉफिट माल बिकेगा नहीं, घर से नुकसान होगा।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
और कृष्णा प्राइस इंटर ऐसा है जो वहाँ पे आपको मटेरियल का रेट, मशीन का रेट सब उचित रेट पे देते हैं और हर रोज़ उनसे दस ग्राहक जुड़ता है, अच्छे व्यवहार है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मतलब बहुत नेपाल, कलकत्ता, बंगाल, आपको कहने बगल में लुधियाना, मतलब दिल्ली तक भी उनका माल हर जगह जाता है।
एक चीज़ पे और आप प्रकाश डालिएगा, सबसे बड़ी बात होती है कि यूट्यूब पे ही बताया जाता है, मेरा भी वीडियो रहता है, बहुत सारे लोग यूट्यूबर का रहता है जिसमें बताया जाता है कि पैंतीस हज़ार में स्टार्ट हो गया, चालीस हज़ार में स्टार्ट हो गया। ये क्या सच्चाई है? आप किए हैं, आपका पूंजी लगा है, तो आप ज़रा डिस्क्राइब कीजिए कि ये सब झूठ बात है या नहीं कि पैंतीस में स्टार्ट कर लीजिए, तीस में स्टार्ट कर लीजिए, इसमें कितनी सच्चाई है?
जी। नहीं, ये सब जो है कहने के लिए झूठ झूठा यूट्यूब पर अफवाह फैलाते हैं।
जी।
मैक्सिमम इस धंधा को स्टार्ट करने के लिए ये एक लाख रुपए तक की ज़रूरत होता है, जिसमें मटेरियल और डाई वगैरह हम हेन तेन बहुत सारे इसमें आइटम हैं, तो वो ले करके एक लाख रुपए में स्टार्ट कर सकते हैं।
जी। यानी एक लाख के अंडर में आपका इसमें पूंजी लग गया है।
हाँ जी जी।
अच्छा, तो ये जो आप लोग देखते हैं कि आइए पच्चीस हज़ार में स्टार्ट कर लीजिए, जो है तीस हज़ार में स्टार्ट कर लीजिए, तो इसमें कोई सच्चाई नहीं है। मैं बताया हूँ, पिछले हफ्ते ही एक वीडियो अपलोड किया हूँ जिसमें सिंगल डाई का मैं बताया था कि टोटल कॉस्ट अगर कम से कम लेकर के स्टार्ट करते हैं मटेरियल तो पचासी से अस्सी हज़ार लग जाता है। तो यही सच्चाई है, ये सच्चाई नहीं है कि आपका तीस हज़ार रुपया हो गया और आप बिजनेस स्टार्ट कर लिए। इसमें जो है मशीन के साथ साथ आपको रॉ मटेरियल ख़रीदने के लिए पैसा होना चाहिए, डाई खरीदने के लिए। अगर पर्याप्त मात्रा में रॉ मटेरियल नहीं रहेगा तो आप दुकानदार को दीजिएगा क्या? ऑर्डर अगर दे दिया कोई दस बोरा का तो उसे दीजिएगा क्या? तो पर्याप्त मात्रा में पूंजी लेकर के ही आप इस बिजनेस में आइए, न कि किसी के अफवाह में कि तीस हज़ार रुपया हो गया तो एक छोटा सा मशीन ले लिए तो वो मशीन चलेगा ही नहीं। जैसा कि ये डबल ब्लॉक बेयरिंग है, हेवी है मशीन, तो तीस हज़ार का भी आता है, पैंतीस का भी आता है, चालीस का भी आता है। लेकिन उसमें क्या होता है, आज इसमें मैं बफर प्लेट भी बनाते हुए आपको दिखाया हूँ। इस तरीके का जो आप बफर प्लेट देख रहे हैं ये भी बन रहा है, तो तीस वाला पैंतीस वाला में बनेगा नहीं बनेगा। तो ये सच्चाई होती है। तो दोस्तों आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो उन लोगों में शेयर कीजिए जो इस टाइप का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।